नमस्कार आप देख रहे हैं NBC24 और मैं हूँ आपके साथ फाइका फातिमा बिहार के रहने वाले ऐसे लोगों के लिए खुशकबडी है जो नाशनल हाइवे के किनारे अपने दुकान खोलना चाते हैं यानी सुविदा युक्त और सहसुंधर ढाबा जिससे रेस्टरेंट की तरह सुविदा हो पार्किंग हो और खासकर वाश्रूम के साथ सारी मूलबूद सुविदा हैं हो ऐसे लोगों को प्रोचसाहित करने के लिए बिहार सरकार उन्हें अनुदान देने जा रही है ऐसा ढाबा खोलने वाले लोगों को 50 लाख रूपे का अनुदान मिलेगा बिहार सरकार प्यर्टन विभाग के मुताबिक अगले तीन सालों में प्यर्टन केंद्रों को जोडने वाले सभी सडकों पर 150 से अधिक लगजरी ढाबा, रेस्टरून और सुविदा केंद्र खोल खोलने की योजना तयार की है, इसके लिए विभाग द्वारा पेयर्टन केंद्रों तक जाने वाले 23 लोगों को चिन हित कर दिया गया है, इसमें उत्तर प्रदेश के वारानासी, गोरकपूर और कुशी नगर को जोडने वाली सरकों पर विशेश धियान दिया जाएगा, विभाग ने कहा है कि इन 23 रूटों पर 40 premium और standard सुविधा से less धाबा restaurant खोले जाएगी, जबकि 7 बुनियादी सुविधा वाले धाबा restaurant भी खोलने की योजना है, सरकार की योजना है कि पहले से चल रहे धाबे को और भी सुविधा दी जाएगी, इसके लिए विभाग जी निवेशकों और संजालकों को 10 लाग से लेकर 50 लाग तक का अनुदान भी देगा, पैटकों की सुविधा के लिए पुर्व पश्चिन गलियार के साथ के रूप में चिन हित किये गए गोपाल गंज, मुजफर पूर्दरभंगा, सुपॉल, पुर्णिया, किशन गंज रूट पर सबसे अधिक 18 लगजरी धाबा, स्थलो जैसी सुविधा केंदर खोले जाएंगे, आपको बता दे कि ये रूट सबसे लंबा है और यहीं से यूपी की सीमा शुरू होती है और बंगाल तक जाती है, पैटन विभाग के मुताबिक इस रूट में 3 प्रीमियम, स् पर बाड़ा और भागलपूर बांका, जमुई और वैशाली, सारन, सिवान, गोपाल गंज रूट पर 11-11 लगजरी सुविधा केंदर खोलने की योजना है, पैटन आरा, रोहतास, मोहनिया, मुजफरन पूर, मोतिहारी और बख्तियार पूर, बिहार शरीफ, रजौली पर तक विभाग को आवेदन देंगे, जिन आवेदकों के पास धावा रेस्टरॉन के लिए सरक किनारे अपनी जमीन उपलब्ध होगी, उन्हें ज्यादा रियायत दी जाएगी, इसके अलावा सरक किनारे नियुत्तम आधा एकर जमीन में चल रहे मौजूदा लगजरी ड पड़िया ता की दी जाएगी, इसके लिए 20 लाख रुपे तक का अनुदान भी दिया जाएगा, ऐसी तमाम खबरों के लिए देखते रहें NBC24